अभी रोड पूरी तरह से साफ हुई नहीं थी, तभी राणे की नजर फिर से एक ऊबड़ खाबड़ गड्ढे की तरफ पड़ती है। उसको देखते ही राणे को समझने में जरा सी भी देर नहीं लगती कि वो एक बारूदी सुरंग है। यदि कहा जाए कि दुश्मन की तेज गोलीबारी के बीच में टैंक की आड़ में चलना है तो दस बार विचार किया जाएगा। लेकिन आज हम बात करेंगे एक ऐसे वीर जवान के बारे में जिसने ना सिर्फ दुश्मनों के नापाक मसूबों को ध्वस्त किया, बल्कि भारतीय सेना को उनके कुशल नेतृत्व, एक रणनीतिक सूझबूझ के बदौलत नौसेरा, बरवाली, चिनसांग, राजौरी और झांगर जैसे इलाकों पर दोबारा कब्जा किया। यूं तो दुश्मन के मसूबों को ध्वस्त करने में पूरी सेना ने ही पराक्रम दिखाया था, लेकिन सेकंड लेफ्टिनेंट Rama Raghoba Rane की भूमिका बेहद अहम रही है, जिसके लिए उन्हें परमवीर चक्र से नवाजा गया था। अप्रैल 1948, जगह जम्मू कश्मीर। राणे पेट के बल स्टुअर्ट टैंक के नीचे बारूदी सुरंगों के बीच रेंगते हुए चल रहे थे। वो अपने ऊपर चल रहे टैंक की रफ्तार के साथ में चलने की कोशिश कर रहे थे। अभी कुछ देर पहले बारूदी सुरंग को साफ करने के दौरान एक मोर्टार के धमाके में उनकी टांग बुरी तरह से जख्मी हो गई थी। जैसे ही वो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो एक तेज असहनीय दर्द हो उठता, लेकिन वो कहते हैं ना, जो वीर बहादुर होते हैं वो दर्द की परवाह नहीं करते हैं। उन्हें तो सिर्फ उनका मिशन, उनका मकसद, उनका राष्ट्र दिखाई देता है। वो देश हित में सोचने वाले वीर बहादुर होते हैं। अब हुआ यूं था कि जब राम राघोबा राणे और उनकी टीम रास्ते को क्लियर करते हुए आगे बढ़ रहे थे तो उन्हें कुछ चलने के बाद में यह बात समझ में आ गई थी कि घुसपैठियों ने जब वो इलाका छोड़ा तो उन्होंने रोडों को, छोटे-छोटे ब्रिजों को, पुलों को, सबको बर्बाद कर दिया था। साथ ही साथ उन्होंने रास्ते में माइंस भी बिछा दी थी, और जिसका असली मकसद था भारतीय सेना को आगे बढ़ने से रोकना। लेकिन वो कहते हैं ना कि उगते हुए सूरज को बादल कब तक रोक पाएंगे, और इन भेड़ियों में इतना कहां दम कि वो शेरों से लड़ पाएंगे। वो वीर जवानों को रोक नहीं पाएंगे, और वो हिंदुस्तानी बहादुर थे, उन्हें रोकना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। इसलिए शुरू में जब उनको बारूदी सुरंगों का पता नहीं चला तो वो काफी गाड़ियों, अपने टैंकों, अपने साथियों को खो चुके थे। अब उन्हें अपनी योजना में बदलाव की जरूरत महसूस हुई।
Rama Raghoba Rane के दिमाग में एक योजना आती है। वो अपने सीनियर अधिकारी से बात करते हैं और उन्हें बताते हैं कि सर, ये इलाका काफी माइंस से भरा हुआ है, तो हम खुले में माइंस हटा नहीं सकते क्योंकि घुसपैठिए लगातार गोलीबारी कर रहे हैं और जिसकी वजह से खुले में माइंस हटाना मतलब सीधे सीधे मौत को बुलावा देना है। इसलिए अब सीनियर अधिकारियों के पास भी राणा की योजना के अनुसार चलने के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं था। क्योंकि राणा की योजना यह थी कि वो सबसे आगे एक टैंक चलेगा और जिसके अंदर दो रस्सियां बांधेंगे और राणा टैंक के नीचे रेंगते हुए चलेंगे। जब भी उनको कोई आगे बारूदी सुरंग दिखाई देगी तो वो अपने दाहिने हाथ वाली रस्सी खींचेंगे, जिसका संकेत यह होगा कि टैंक को अब रुकना है, आगे कोई माइंस आ गई है। उसके बाद में राणा जाएंगे और उस माइंस को साफ करेंगे। साफ करने के बाद में रास्ता क्लियर करेंगे और जैसे ही रास्ता क्लियर हुआ तो वो अपने बाहिने हाथ वाली रस्सी खींचेंगे और जिसका संकेत यह होगा कि रास्ता क्लियर हो चुका है, अब टैंक आगे आराम से बढ़ सकता है। शुरू में यह विचार थोड़ा असंभव सा लग रहा था, सबने सोचा ये कैसे हो पाएगा। लेकिन वो कहते हैं ना कि जब आपके हौसले पहाड़ों से मजबूत हो तो परेशानियां आप छोटे मोटे पत्थर की भांति ही आपको नजर आती है। और यही हौसले थे हमारे वीर बहादुर राणे साहब के। वो धीरे धीरे अपनी इस योजना अनुसार आगे बढ़ रहे थे टैंक के नीचे रेंगते हुए। तभी फिर से राणे की नजर एक गोलाकार गड्ढे पर पड़ती है, जो इस बात का संकेत है कि वहां पर नीचे टैंक को उड़ाने वाली एक बारूदी सुरंग है। वो अपने दाहिने हाथ वाली रस्सी खींचते हैं, टैंक घरबरा कर रुक जाता है। कीचड़ से सने हाथों के उंगलियों से वो उस सुरंग के चारों ओर की मिट्टी को हटाते हैं, पत्थर से खुरेंच कर उसको थोड़ा सा साफ करते हैं। वे बड़े ही सावधानी से उसके ढक्कन को हटाते हैं और ढक्कन को हटाने के बाद में उस सुरंग के अंदर, उस एंटी माइंस के अंदर लगे हुए फ्यूज को निकालते हैं और ढक्कन को धीरे से वापस लगाते हैं। और लगाने के बाद में आहिस्ता से अपनी आंखें मूंद कर एक चैन की सांस लेते हैं और वे अपने बाहिने हाथ की रस्सी को फिर से खींचते हैं, जिसका यह संकेत है कि टैंक अब आगे बढ़ सकता है, रास्ता क्लियर है। वीर चक्र प्राप्त रिटायर्ड कर्नल जेपी चोपड़ा, जिन्होंने राणे के साथ में काम किया था, वो याद करते हुए बताते हैं कि 1947 का साल खत्म होने वाला था। युद्ध के बादल मंडराने लगे थे। दुश्मन लगातार श्रीनगर एयरफील्ड और जम्मू की तरफ से हमला कर रहा था। जम्मू से वो अखनूर नौशेरा की तरफ बढ़ रहा थे। यही वजह थी कि भारतीय सेना को जो पहले झांगर की तरफ से लगाया गया था, उनको वो इलाका छोड़कर नौशेरा की तरफ लौटना पड़ा था। लेकिन घुसपैठियों को जब यह बात पता चली तो उन घुसपैठियों ने झांगर से भी हमला करना शुरू कर दिया था, इसलिए सेना को वापस उस ओर भेजना पड़ा था।
राणे व उनके 22 साथियों को यह जिम्मेवारी दी गई थी कि वे अपने इन साथियों के साथ मिलकर टैंकों के लिए रास्ता बनाएं ताकि राजौरी पर हमला किया जा सके। इस काम को पूरा करने के लिए वो दिन रात लगे रहे। जब हम सुनते हैं तो ये लक्ष्य हमें छोटा लगता है, लेकिन ये बिल्कुल भी आसान नहीं था। उन्हें 6 इंच से लेकर 10 फुट तक गहरे नालों के ऊपर से रोड बनानी थी, उन्हें रास्ता बनाना था। यह एक ऐसी घड़ी थी जिस समय आराम करने के लिए इनके पास एक मिनट का भी वक्त नहीं था और राजौरी पहुंचने के लिए रफ्तार बनाए रखना बेहद जरूरी था, क्योंकि मासूम स्थानीय लोगों के लिए हर सेकंड का फर्क जिंदगी और मौत के बीच के फर्क जैसा था। खाने पीने में वक्त जाया ना हो, इसलिए अधिकतर वक्त उन्होंने केवल और केवल सूखे शक्करपारे खाकर गुजारा था। इस दौरान कई बार उनके टैंक उड़ जाते थे, कई बार साथी शहीद सैनिक शहीद हो जाते थे, कई बार साथी सैनिक घायल हो जाते थे और बारूदी सुरंग को काम को करने में वे इतने मशगूल थे कि दिन रात का भी उन्हें, दर्द का भी उन्हें, किसी चीज का उन्हें ख्याल नहीं रहता था। इन सभी तकलीफों को सहने के पीछे एक ही वजह थी और वो वजह थी राजौरी के आसपास के आम जनता की उन घुसपैठियों से हिफाजत, उन भाइयों की हिफाजत करना उन घुसपैठियों से। इसका श्रेय राणा को ही जाता है जिनकी बदौलत वक्त रहते सेना राजौरी पहुंच पाई थी और कई मासूम जिंदगियों को बचाया जा सका। कई बार कई मुश्किलें आई, कई बार रास्ता बनाने के लिए उन्हें बम का इस्तेमाल भी करना पड़ा। रास्ते में मौजूद कई बार पेड़, कई बार बड़े पत्थरों को हटाने के लिए बम से भी उन्हें उड़ाना पड़ा, लेकिन उन्होंने सब किया। 8 अप्रैल 1948 का वक्त, यही कोई शाम के 4 से 6 बजे होंगे। अभी थोड़ी देर बाद सारे इलाके में अंधेरा होने वाला था। राणे और उनके साथी दुगुनी रफ्तार से अपने काम में लग गए थे। तभी अचानक गोलीबारी होना शुरू हो जाती है। इस प्रकार से हुई गोलीबारी से उन सभी को संभलने तक का मौका नहीं मिलता है। घुसपैठियों ने गोलीबारी करना शुरू कर दिया था, साथ ही साथ उन्होंने मोर्टार से भी हमला करना शुरू कर दिया था। इस गोलीबारी के दौरान राणे को अपने 4 साथियों को खोया था। अंबाजी मौर्य, रघुनाथ जी मौर्य, ये 2 सैनिक वहीं पे शहीद हो जाते हैं। सीताराम सुतार व केशव आमरे बुरी तरह से जख्मी हो जाते हैं, जिनकी बाद में अस्पताल के अंदर मौत हो जाती है। ये सभी वे सिपाही थे जो खदक खोदने में बड़े ही निपुण थे। साथ ही साथ एक उनके साथी लांस नायक एम के यादव, जिनकी रीढ़ की हड्डी के अंदर एक मोटास का छर्रा घुस जाता है, जिससे उन्हें ताउम्र के लिए लकवा मार जाता है।
यह नहीं था कि राणे को भी चोट नहीं आई थी। राणे की जांघ में भी एक छर्रा जा लगा था जिसकी वजह से काफी खून बह रहा था, लेकिन फिर भी उन्होंने प्राथमिक उपचार करवाया और उपचार करवाने के बाद में आराम करने की बजाय अपनी उस जगह पर, अपनी उस कर्मभूमि पर टिके रहने का फैसला करते हैं। अभी काफी अंधेरा हो चुका था तो राणे अपनी खदक में जाते हैं। अगले दिन सुबह 5 बजे वे फिर से काम पर लौट आते हैं। वो दोपहर 2 बजे तक चिमनांग तक का रास्ता साफ हो चुका था। उस रात उन्होंने 9 बजे तक राणा और उनके साथियों ने काम किया था। अगले दिन सुबह 10 बजे तक उनको जो लक्ष्य दिया गया था उन्होंने पूरा कर दिया था। उन्होंने वो सब पूरा कर दिखाया था जो एक असंभव सा लग रहा था। अब इस रास्ते से किसी भी प्रकार की गाड़ी आ जा सकती थी। आर्मी की हल्की गाड़ी, बख्तरबंद गाड़ी, टैंक, किसी भी प्रकार के वाहन को लाया व ले जाया जा सकता था। लेकिन उनके कदम कहां रुकने वाले थे। सेना को पूरा विश्वास था कि राम राघोबा राणे और उनकी टीम को यदि कोई भी लक्ष्य दिया जाता है तो वो उसको पूरा कर देते हैं। वो वीर बहादुर सैनिक है, वो हिंदुस्तान के शेर है, यानी किसी प्रकार का कोई भी लक्ष्य दिया जाए ये बेझिझक पूरा कर देंगे। भारतीय सेना को सबसे ज्यादा जरूरत जिस रास्ते की थी वो रास्ता था राजौरी का रास्ता। जवानों को दोबारा से लक्ष्य दिया गया। जवानों ने लगातार मेहनत करके नदी के किनारे से बड़े-बड़े पत्थरों को हटाकर उनको कभी-कभी बम की मदद से उड़ाया गया, चाहे किसी भी तरीके से हो। और आखिरकार वो दिन आ ही गया जब 11 अप्रैल को शाम के 6 बजे राजौरी में पड़ाव डाला गया और वो राजौरी पहुंच चुके थे। रास्ता एकदम साफ किया जा चुका था। यह एक करिश्मा ही था कि टैंकों को राजौरी तक पहुंचने में कामयाबी हुई। और आपको जानकर ताजुब होगा कि पिछले इन 72 घंटे के दौरान राम राघोबा राणे ने एक झपकी तक नहीं ली थी। कई साथियों को खो चुके थे, कई टैंकों को खो चुके थे, कई साथी जख्मी हो चुके थे, खुद की जांघ में छर्रा लग चुका था, एक टांग बुरी तरह से जख्मी हो चुकी थी, कई मोटार्स के हमलों से पांव पूरी तरह टूट चुका था, लेकिन हौसले अभी भी पहाड़ की तरह मजबूत थे। जब वो राजौरी पहुंचे तो सारा शहर भूतिया शहर की तरह नजर आ रहा था। खून से सनी लाशें, जिनमें औरत, बच्चे, बच्चियां, ये सब अमानवीय कार्य उन घुसपैठियों ने किए थे। ये निर्मम कत्लेआम हमलावरों की कारस्तानी थी। जब सेना वहां पहुंची थी तब जाकर वो सारी हिंसा खत्म हुई। घुसपैठी अब वहां से भाग चुके थे, कई मारे जा चुके थे तो कई वापस लौट चुके थे।
उसके पश्चात सभी लोग आर्मी के आने के बाद में सुकून की सांस लेते हैं और सब अपने घरों की ओर लौटते हैं। इंजीनियर्स को उनकी बहादुरी और मुस्तैदी के लिए राजौरी के बैटल ऑफ ऑनर से नवाजा जाता है और हमारे वीर बहादुर राणे साहब को कर्तव्य, साहस और वीरता के लिए परमवीर चक्र से सम्मानित किया जाता है। राणे उन चंद लोगों में से थे जिन्हें जीते जी परमवीर चक्र को अपने सीने पर सजाने का एक मौका मिला था। अरे भाई, अभी कहां, अभी हमारे राणे साहब की प्रेम कहानी भी बाकी है जो किसी फिल्मी अंदाज से कम नहीं थी। अब हुआ यूं था कि राणे साहब ने जब परमवीर चक्र जीता तो उसके बाद में जब युद्ध समाप्त हुआ तो देश के अलग-अलग हिस्से के अंदर परमवीर विजेता का सम्मान किया जाने लगा। और इसी कड़ी के अंदर एक बार की बात है, उनके लिए एक कार्यक्रम का आयोजित किया जाता है और ये आयोजन करवर जिले के सदाशिव कस्बे के शिवाजी विद्यालय के अंदर आयोजित किया जाता है। हमारे हिंदुस्तान में एक परंपरा है कि जब भी कोई अतिथि आता है तो अतिथि के स्वागत के लिए एक स्वागत गीत गाया जाता है और वही गीत उस दिन उस विद्यालय के अंदर गाया जा रहा था और जिसमें चार लड़कियां बड़े ही शालीनता से और मीठे स्वर में वो गीत गा रही थी। उन चार लड़कियों में एक लड़की का नाम था लीला, जो बड़े ही लगन से उस गीत को मीठे स्वर में गा रही है। बीच-बीच में उनकी नजर राणे पर पड़ती है, एक बड़े ही शालीनता से और एक वीरता से उस समय वो राणे को देख रहे थे। लेकिन जैसे ही राणे की नजर लीला पर पड़ती है तो उनके दिल ने कहा कि हां, ये वही लड़की है जिसकी उनको तलाश थी, वे आगे की सारी जिंदगी इनके साथ बिता सकते हैं। वो वक्त जैसे ही कार्यक्रम समाप्त होता है तो समाप्त होने के बाद में उस लड़की के घर का पता लेते हैं और लेने के बाद में उनके माता-पिता से मिलते हैं और मिलने के बाद में उनसे शादी करने का प्रस्ताव रखते हैं। तो लीला के माता-पिता को राणे को दामाद के रूप में स्वीकार करने में बड़ी खुशी होती है। अब सोचिए, एक देश का परमवीर विजेता आकर आपके घर से कहे कि मैं आपकी लड़की से विवाह करना चाहता हूं और आप उसे दामाद के रूप में स्वीकार करें, तो इससे बड़ा तो सौभाग्य क्या होता है। वैसे एक बात बताऊं तो आपको बड़ा ही अचरज होगा कि राणे और लीला के बीच में उम्र में पंद्रह साल का अंतर था, लेकिन वो कहते हैं ना कि जहां प्रेम हो जाए, प्रेम में उम्र नहीं देखी जाती है। इसी कड़ी के अंदर तीन फरवरी उन्नीस सौ पचपन में वे दोनों विवाह के बंधन में बंध जाते हैं। एक किस्सा और बड़ा मशहूर है कि राणे की पत्नी का नाम मैंने अभी आपको लीला बताया था, लेकिन जैसे आप देखेंगे सब जगह उन्हें राजेश्वरी के नाम से पुकारा जाता था। अब इसके पीछे भी एक छोटी सी कहानी है। अब हुआ यूं था कि वे किसी कार्यक्रम के सिलसिले के अंदर उन्हें सम्मानित करने के लिए एक महाराजा ने अपने महल पर बुलाया था। जब वे वहां पहुंचे तो वे अतिथि कक्ष के अंदर बैठे थे और जैसे ही वो अतिथि कक्ष में बैठे तो उन्होंने देखा कि सामने की दीवार पर एक तस्वीर टंगी थी जो महारानी थी।
और वो महारानी बला की बड़ी खूबसूरत महिला थी। राणे उनकी सुंदरता पर मंत्रमुग्ध हो जाते हैं और जब वे घर लौटते हैं तो लौटने के बाद में भगवान के सामने प्रार्थना करते हैं कि हे प्रभु, इतनी सुंदर बीवी मुझे भी देना आप। यहां तक नहीं, उनकी बहादुरी और बेखौफ स्वभाव के कई किस्से मशहूर हैं। कुछ चुनिंदा किस्से हैं जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूं। पहला किस्सा उस वक्त का है जब उन्हें जम्मू कश्मीर में वे तैनात थे। एक दिन की बात है कि पास में ही एक लड़की कुएं से पानी निकाल रही थी, तभी उसका पांव फिसल जाता है और जिसकी वजह से वो कुएं में गिर जाती है। जब ये राणा को बात पता चलती है तो वो जान की परवाह किए बगैर उस कुएं में उतर जाते हैं और उस लड़की की जान बचाते हैं। दूसरा किस्सा तब का है जब राणे व राजेश्वरी पुणे के भानुविलास सिनेमा में सिनेमा देखने के लिए जाते हैं। तभी कुछ लोग आपस में किसी बात से लेकर झगड़ जाते हैं और वे आपस में एक हिंसा का रूप धारण कर लेते हैं। राणा ने बिना कुछ परवाह किए बगैर उन सबको शांत करवाया, बीच-बीच में जाकर चिल्ला चिल्लाकर उस भीड़ को तिरबतर किया और उसके बाद में सभी को अपनी जगह पर भेजा। इसी तरह एक और किस्सा बड़ा मशहूर है। बात है उन्नीस सौ बासठ की, जिस वक्त पश्चिम बंगाल के कलकत्ता में कई सांप्रदायिक हिंसाएं भड़की हुई थी। तो राणा कई बार जिस इलाकों में सांप्रदायिक हिंसाएं भड़की हुई होती थी उन इलाकों में जाते हैं और लोगों को समझाने का प्रयास करते हैं और वे बड़े ही अति संवेदनशील इलाके होते थे। कई बार राजेश्वरी की बड़ी ही चिंता होती थी, वो घर में बैठी बैठी भगवान से उनकी लंबी उम्र की प्रार्थना किया करती थी। इसी तरह एक बार की बात है कि जब उन्होंने आर्मी नया नया ज्वाइन किया गया तो उस समय ब्रह्मा के तट पर एक आराकान की लड़ाई लड़ी जा रही थी। उसी वक्त एक दिन उनकी सेना के कुछ सिपाही और वे एक ट्रक के माध्यम से जा रहे थे। उस ट्रक के ऊपर एक लाइट मशीन गन लगी हुई थी जिसको राणे संभाले हुए थे, बाकी सैनिक उस ट्रक के अंदर थे। तभी ऊपर से एक हवाई जहाज आती है और वो उनके ऊपर हवाई हमला शुरू करना शुरू कर देती है। राणा ने अपने जान की परवाह किए बगैर वे तुरंत निर्णय लेते हैं और अपनी लाइट मशीन गन को उठाते हैं और उसका मुंह उस हवाई जहाज की तरफ करके ट्रिगर पर दबा देते हैं और जितनी भी गोलियां होती है वो सारी उस हवाई जहाज पर दाग देते हैं। और आपको वो सोचकर बड़ा, आपको सुनकर बड़ा तजुर्बा होगा कि उन गोलीबारी के दौरान वो जो हवाई जहाज था वो गिराया जा चुका था, हवाई जहाज ब्लास्ट हो गया था। राणे का संबंध करवर के कोंकण क्षत्रिय समुदाय से था और वो कालांतर में दक्षिण भारत में जा बसे थे। बहादुरी भरे कारनामों के लिए उन्हें पांच बार प्रशंसा पत्र दिया जा चुका था। राणे का जन्म सन 26 जून 1918 को कर्नाटक के चेंदिया गांव में हुआ था।
उनके पिताजी राज्य की पुलिस में थे। जब वे युवा थे उस वक्त गांधी जी का असहयोग आंदोलन चल रहा था और इसी असहयोग आंदोलन को देखते हुए राणे के मन में भी कुछ देश के लिए कर गुजरने का हौसला आता है और वे उससे बहुत प्रभावित होते हैं और प्रभावित होने के बाद में वे सेना ज्वाइन करने का फैसला करते हैं। जब वे सेना ज्वाइन करते हैं तो अपने साथियों के साथ में जब पासिंग आउट परेड का आयोजन होता है तो उनकी जो वारीता की सूची होती है सबसे ऊपर उनका नाम था और इसी की बदौलत उन्हें कमांडर कैन दी जाती है। वीर बहादुर जवानों के किस्से सुनने व सुनाने योग्य होते हैं, उन्हें सुनना चाहिए, वो सुनाना चाहिए। आज की इस परमवीर दास्तान में हमने सुनी राम राघोबा राणे की कहानी, किस प्रकार एक वीर बहादुर ने 72 घंटे तक बिना कुछ खाए, पलकें झपकाए राजौरी तक का रास्ता बनाया था। हमारी ये परमवीर की दास्तान इसी तरह जारी रहेगी। इसी कड़ी में हम सुनेंगे अगली कहानी, कंपनी हवलदार पीरू सिंह की कहानी। जय हिंद, जय भारत।